हेलो फ्रेंज आज मैं आपको टाइम रेनगेट ये मुवी एक्स्प्लेंग करने वाल हूँ ये टाइम ट्रावल मुर्डर मिस्ट्री मुई है इसमें दो कार्केटर हमारे एक कॉप और एक टीचर ये दोनों अपनी प्रेमिका को बचाने के कोशिश करते है ये दोनों अलग अलग टाइम पेरेन में होते है पर फिर भी अपने ड्रीम्स के थ्रू कम्यूनिकेट कर सकते है तो चलिए इस अमेजिंग मुवी को एक्स्प्लेंग करने स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और अभी 31 दिसेंबर दिखाय जाते है एक स्टीट पर होते है जहां वो आने वाल होते है जब किम उसको स्पॉट करता है तो दूसरी तरफ से भागने लग जाता है किम उसके पास बहुश नहीं सकता किम का जो कोवर कर होता है वो एक जगा पर उसे पकड़ लेता है किम जब वहाँ पहुचता है तो इन दोनों में हतापाई हो रही होती है जो कलपरिट था इसके पास गन भी होती है किम इसमें जखमी हो जाता है इसे अब होस्पिटर में ले जाया जाता है अब मैं आपको 1982 में क्या हुआ था ये बताता हूँ यहां में बिक और सुहान दिखते हैं बिक और सुहान ये दोनों टीचर हैं आज 31 है और सब celebration हो रहा है तो बिक सुहान को एक ring देता है क्या वो उससे शादी करेगी ये उससे पूछता है ये इसके लिए हा कर देती है यह जब सब हो रहा होता है तब सुवान की बैग लेकर एक आदमी भाग जाता है बिक भी उसके पीछे बैग लेना चाहता है जब वे इसे पकड लेता है तो इसके पास चाख होता है जिसे बिक को इंजोर कर देता है 2050 में कीम अब हॉस्पिटल में है वो अब ठीक हो चुका है वो मैं उठता हुआ दिखता है और हमसे कहता है उसी रात मेरा सब कुछ बदल गया मुझे ड्रीम्स आना शुरू हो गया मेरे सबनों में एक आदमी मुझे दिखने लग गया ये बीक ही उसे दिख रहा होता है अब हमें 83 में बीक और सुवान दिखते है बीक इसका आवाज रेकॉड कर रहा होता है ये जो बाते करती है ये सब रेकॉड कर लेता है जब सुवान उसे पूछती है कि ये तुम क्यों करते हो तो वो कहता है कि हमेशा के लिए इस टाइम को मैं फ्रीज करना चाता हूँ जब तुम किसे टाइम को रेकॉड कर लेते हो तो हमेशा तुम्हारे साथ ही रहता है इन दोनों की रिलेशनशिप बहुत ही ब्यूटिफुल होती है अब ये शादी करने वाले होते है तो ये सब भूल जाते हो फिर से तुम्हारा जब जम होता है तो तुम्हारी जो better half थी याने कि तुम्हारी प्रेमी का इसे फिर से तुम ढोड़ने लख जाते हो तो ये कुछ भी याद नहीं रहता वो कहती है कि अगले जनम में मैं फिर से इसे face के साथ तुमसे मिलने के लियाओंगी बिक ने उसे कहा होता है कि अगले जनम में मुझे detective बनना है सुवाँ उसे कहती है कि अगर तुम detective बने तो हम दोनों नहीं मिल पाएंगे हमें 2015 में कीम दिखाये गया है उसका एक superior आता है ये superior का नाम kang होता है ये superior बहुत ही strict होता है जब एक आदमे ने एक औरत को hostess लिया होता है उससे लेकर वो भाग रहा होता है तो वहाँ kang और कीम पहुच जाते है वो उस औरत पन गन रखता है पर kang उस आदमे को shoot कर देता है शूट करने के बाद उसका कंदावा चेक करता है कि इनको यह बहुत ही अजिब लगता है किम फिर अपना जो फ्रेंड है इससे बाते करता है यह पूछता है कि ऐसा उसने क्यों किया है किम का फ्रेंड उससे कहता है कि जो कैंग है इसकी वाइफ मर गई थी एक सिरेल गिलर नह वो सुवान के साथ रेस्टोरन में आया हो होता है, वहाँ बिक के स्कूल के बच्चे जुवा खेल रहे होते हैं, यह इसे देखते हैं, पर मुन्हें लगता है कि यह चेक करने के लिए नहीं आएगा, पर बिक भाप भूच जाता है, वहाँ एक शरारिती लड़का होता है, इ मैं तुम्हें देना चाहता हूं बीक इसके बाद जिसके बाद जब खिट्की से देखता है तो वाँ आँ of उस नो पढ़ने लग जाता है जो भी सब भीक देख' रहा हम यह सब कोच कीम को अपने सपने में दिखता है कीम को पेले उन्हे होता तो यह बीक ही होता है बीक भी अब सबने में कीम को देखने लग जाता है फ्यूचर में जो सब हो रहा है यह बीक को मालूम होता रहता है अपने सबने के बारे में बीक फिर सुवान को बता दे हो हमें दिखता है वहाँ पर कुछ students वेगरा भी होती है, इन्हें वो कहता है कि future में snow cup आने वाला है, यहाँ पर जो बच्चा बिठा होता है, वो 2015 में radio jockey बन जाता है, इसी वज़े से radio पर किम को यह सब सुनाई दिया गया था, बिक और भी future के बारे में बाती करता है, जो smartphone होते हैं, इसका description उ देखता है, तो वहाँ उसे swan दिखती है, इसे अपने dream से वो पहचान जाता है, यह बीक की swan है, यह फिर swan का पता निकालता है, उसका पीछा करने लग जाता है, सुनाई इसे पकड़ लेती है, और लोगों को बुला लेती है, किम का wallet इसके पास नहीं होता, तो इन्हें लगता है कि अपड़क करने वाला कोई क्रिमिनल है, यह फिर उसे जब पूलिस टेशन में लेकर आते है, तब इन्हें पता चलता है कि यह डिरेक्ट्व है, यह सब क्यांग देख रहा होता है, अब 2015 की swan को पता चल चुका है, कि यह डिरेक्ट्व है, तो यह सब अब डिन अपने स्कूल में होती है, तो उसके वाइस प्रेजिलन्ट से पुछती है, कि क्या इस स्कूल का नाम अलगता, तो इसे वो कन्फर्म करती है, इसे आप सुवान भी इसमें सब में इंटरस्टेड हो जाती है, इसमें 1983 की swan जो टीचर थी, यह वो देखती है, इन दोनों का सुवान को टेट पर पूछ रहा होता है, इसके लिए हा करती है, किम जब investigation कर रहा होता है, तो उसे बहुत सारी चीज़ें नहीं मिल रही होती है, क्या इंग फिर उसके पास आता है, उसे कुछ फाइल्स देता है और कहता है, कि इन्हें सौट करकर देना, इस फाइल्स में 1983 की सुवान के बारे में एक फाइल होती है, इसमें सुवान मर चुकी है, यह लिखा होता है, इसका मर्डर हो चुका था, सुवान का मर्डर हो चुका है, यह बीक को अपने सबने में पता चल जाता है, यह इससे बहुत जादा डिस्टब हो जाता है, 1983 में सुवान जब अपन उड़की के पूछने के बाद वह लड़की कहती है कि हा भूक लेने के लिए आई थी मुझे लगा हया कोई है तो मैं चेक करने के लिए थी कि मैं वो Swan से बूशता है कि आज तुम्हारा plan क्या है ये कहती है कि मैं तुम्हें अपना plan नहीं बता सकती तो ये ऐसा क्या plan है ये बहुत ही जाधा insist करता है तो ये उसका plan बता देती है कि आज wedding dress देखने के लिए जा रही होती है बीक कहता है कि मैं भी तुम्हारे साथ आऊंगा सुहान मानती नहीं कहती है कि आफशगोन होता है तुम मुझे वेडिंग से पहले वेडिंग डेस में नहीं देश सकते है बीक इसके लिए कुछ भी नहीं कर सकता बीक जब future के बारे में बता रहा था तो उसने एक मैच के बारे में भी कहा था तो future में होने वाली है उसका जो student था यह सब वो सुन रहा था जब student ने मैच देखी तो बीक ने जो score predict किया था यही score आया अब बीक को 100% मालूम हो जाता है कि यह जो सब ने है यह कोई illusion नहीं है जो सब हुआ था वो सचमुच में हो रहा है जो case file क्यांग ने कीम को दी थी इसमें बहुत सारी चीजे उसने देखी थी इसमें worker की strike होने वाली है यह भी बीक को पता चल जुका था जब बाहर आया तो यह हो रहा था अब यह 100% sure हो जाता है बीक ने file में देखा था यह जुआरी था उसने suwan को मार डाला था उस जुआरी को फिर बीक ढूणने लग जाता है एक जगा पर आता है उसका नाम लेता है यह जुआरी फिर वहाँ से भाग जाता है बीक उसका पीछा करता है पर इसे ढूण नहीं पाता ये जुवारी भागते भागते सुवान से टकरा जाता है सुवान के पास बहुत सारे पैसे होते है ये वो देख लेता है सुवान एक जगा ट्वालेट में जब आती है उसका पीछा करते करते है ये वहाँ पहुच जाता है इसके बाद यह जुवारी जब बाहर निकलता है तो बीग से यह टकराता है इसके हाथ खुन से रंगे होते है और सुवान की पर्स इसके पास होती है बीग डर जाता है एक सुवान को देखने के लिए जाता है तो सुवान मरी पड़ी होती है जो जुवारी था उसे नेक्स दिन पुलिस पकड़ लेते है बेग भीवा होता है बेग ये सब जब देख रहाता है तो ये उसके स्टुड़न के ही फादर होते है जिस स्टुड़न को उसने पकड़ा था जुवा खिलते हुए उसका ये फादर थे ये स्टुड़न फिर भीग के पास आता है वो कहता है कि मेरे फादर इसा नहीं कर सकते उन्हें फ्रेम किया जा रहा है जो एक्च्वल मर्डर है इससे मैं ढून लूँगा अब मैं फिर से 2015 दिखाय जाता है ये स्कूल के वाइस प्रेसिड़न से बात करी होती है अब क्यांग के पास है क्यांग जो है ये बिक के रिलेटेड है जो सब किम को मालूम हो रहा है ये सब चीजे अब बिक को दिख रही है बिक फिर इस मर्डर के इन्वेस्टिकेशन में लग जाता है किम फाइल्स में देखता है कि जो गैमलर था वो रियल किलर नहीं था क्योंकि वो मरने के बाद भी एक मर्डर हुआ था अब बिक को पता चल चुका है तो इस इन्वेस्टिकेशन में लग जाता है यही रेकॉर्डिंग के पास है, जो फायर होने वाली थी, जिसमें सब बच्चे बनने वाले थे, इसके बारे में अब बिक को मालूम है, बिक को पता है कि जो रियल किलर है, वो वहाँ आया होगा, वो सब प्रिपेर करता है, उसे पकड़ना चाहता है, जो वहाँ पोचता है, तब already आग लग चुकी होती है, वो उस किलर को पकड़ सकता है, वो सामने ही होता है, पर इस रूम में जो बच्चे होते हैं, वो घायल पड़े होते हैं, इनको बचाना उसे ज़्यादा इंपोर्टन लगता है, तो उस किलर को जाने देता है, यह आग तो लग चुकी थी, पर इस आग के बारे में उसे जल्दी पता चल गया था, तो यह जो रूम है, यह जलने से बच जाता है, जो फ्यूचर है, यह अब चेंज हो गया है, यह किम को दिखता है, जिस बिल्ली में आग लग गी थी, अब आग नहीं लगी है, बिग जहाँ आग लेगी थी, वहां फिर से गया था, सुवान को उसने जो ring दी थी, ये उसके पास थी, ये ring उसने वहां के एक clock में रख दी थी, किम फिर 2015 में उस जगापर जाता है, जब वो clock में देखता है तो वहां actual में वो ring पड़ी हुई हुए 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 हुए, किम सुवान को call करता है, और जो fire थी, वो क बचिरन उचुका ए, उसको जो गारी थी, खाई मी मिल गई थी जब पूली स्टेशन में आता है तो सुवान के गारी का जो कामेरा होता है इससे उससे कुछ विडियो टेप मिलती है, इस विडियो टेपस में होता है जो 구ama क्कवाला आठ्मी है इसने गाड़ी रोग दी थी इसने सुवान को पकड़ लिया था और उसने उसे मार डाला है यह हमें इस वीडियो टेप में दिखता है यह देखकर किम रोने लग जाता है फिर से 1983 दिखाए गया है और बीग स्कूल में होता है उसके पास एक लड़की आती है यह वही लड़की है ज पर वो नज़र रखेगा जिस एक्जाक टाइम पर होने वाला होता है तो वहाँ पहले ही पहुँच जाता है लाब में छुपा होता है यह लड़की वहाँ आती है किलर फिर मास्क पहन कर वहाँ पहुच जाता है वहाँ फिर वह एक गैस क्रेट करता है जिससे लड़की अन वो कहता है कि इसके फादर मर्डर नहीं थे. ये वच्छा सप्राइस होता है कि विक ऐसा क्यों बोल रहा है? इसे क्या मालूम पढ़ा है? इसके बाद नेक सिंस में विक को अरेस करने के लिए पुलिस आते है. विक से पुलिस कहते है कि जो मास था, जो हर crime scene पर हमें मिला था वो तुम्हारे death पर हमें मिला है इसे suspect कर रहे होते हैं कि यही killer है पिक फिर वहाँ से खिडी तोड़ता है और भाग जाता है यह जब भाग रहाता है तो जो उसका student है यह से help करने के लिए motorcycle लेकर आता है यह दोनों फिर वहाँ से भाग जाते है अब हमें फिर से पिक दिखता है वो अपने student से बात कर आता है वो कहता है तुम्हारे father killer नहीं है जो सब बाते हैं उसे explain नहीं कर सकता पर उसने audio record करकर यह सब बाते कही है यह सब recording वो इस student को दे देता है इसका मदलब किम का 2015 में जो boss है जिसका नाम क्यांग है यही यह student है बीक अपने student को कहता है कि और एक लेड़ी है जिसे तुम बजा सकते हो उसकी location सब को जो उसे दे देता है अब नेक सिन में हमें किम दिखाया जाता है उसका friend उसे कुछ दिखा रहोता है वो उसे कहता है कि killer की गाड़ी हमें दिखी थी उस गाड़ी में tracking device है और इससे हमें पता चला है कि यह गाड़ी अभी भी वही है किम फिर killer को ढुणने के लिए निकर बढ़ता है हमें दिखता है कि जो 2015 की swan है यह अभी भी जिन्दा है और एक underground bunker में वो बेठी हुई है वहाँ पे जो killer है वो भी मौजूद है swan को जो पहोशाता है तो एक chair लेती है और किर्णाबर के सर में डाल देती है किर्णाबर को बन करकर वहाँ से भागने लग जाती है यह जो डोर होता है एक किर्णाबर कीख करके उसे open कर देता है यह भी इसके पीचे-पीचे भागता है किर्णाबर के एक phone से swan call लगाती है यह call वो कीम को लगाती है कीम कहता है कि मैं भी वही आ रहा हूँ मैं honking कर रहा हूँ मैं तुम्हें ढोण सकता हूँ swan जब रस्ते पर आती है तो कीम फिर उसे spot करते है उसके पास वो आने वाला होता है पर यह रस्ते पर होती है तो एक काड़ी इसी कुचल देती है इस accident से अभी हो मर जाती है इसके बाद फिर swan ने जिस mobile से कीम को call किया था इस mobile किसे investigation करना कीम स्टार्ट कर देता है यह जो number होता है यह evidence से होता है कीम को फिर kang पर शक जाता है जो evidence होते है इसको kang ही access कर सकता है kang की killer है ऐसा उसे लगता है वो फिर kang के गर पहुच जाता है कीम उसके घर पर जाकर जब देखता है तब killer को ढूणने के लिए बहुत सारा study उसने किया होता है kang की जब फैमिली फोटो देखता है तो उसकी वाइब जो थी यह BK स्कूल में थी कीम फिर घर से बाहर निकलता है तो kang वहा जाता है कीम kang से कहता है कि यह जो murder हुआ था यह बहुत अलग तरीके से हुआ था यह जो murder है यह real murderer ने नहीं किया है 2015 के सुवान को जिसने अगवा किया था यह kang था यह kang से पूछता है कि यह उसने क्यों किया था kang फिर कहता है कि बीक हमें बताता था कि वह future देख सकता है वो dreams देख रहा है जब मैंने हमारे period में तुमें देखा तो तुम भी सपना देख रहे थे यानि कि तुम दोनों एक दूसरे से communicate कर सकते थे बिक ने give up कर दिया था killer जो था उसे ढूणने में बिक ने give up कर दिया था यह सब investigation उसने मुझे सोब दी थी अगर मैं तुमारे जरीय फिर से उसे दिखा पाता कि killer जो है यह अभी भी जिन्दा है तो वह कभी भी इस investigation को drop नहीं करता तुम भी हमेशा killer को ढूणते रहते क्यांग का इसके बीचे अलग motivation होता है इसकी जो wife थी इसको भी killer ने मारा था क्यांग इस murder की जब investigation कर रहा था तो उसे murder weapon मिल चुका था इसे murder weapon मिल चुका है तो killer ने इसे blackmail करना start कर दिया इसकी wife वो अगवा कर लिया और यह murder weapon उसे लानी के लिए बोला जब क्यांग ये weapon उसे देने के लिए गया तो इसकी wife को उसने मार डाला कैंग ने killer पर गोली चलाए पर उसके कंदे पर लगी वो मरा है या नहीं ये कैंग को नहीं पता कैंग killer से obsessed हो चुका था तो उसे जो investigation है ये continue चलनी चाहिए ऐसा लग रहा था इमको अगर लगा कि killer अभी भी जिन्दा है तो investigation continue चल दी रहेगी जो killer है वो पकड़ा जाएगा ये सब होना चाहिए इसलिए सुवान को कैंग ने abduct कर लिया था कैंग कहता है कि सुवान को मैं मारने नहीं वाला था मुझे सिर्फ तुमें दिखाना था कि वो मर चुकी है रोड पे जो accident हुआ ये बहुत गलत चीज हो गए कैंग फिर कीम के पास आता है और अपने टीचर बिक को एक message देता है उस date पर बिक को अपने school नहीं जाना है क्योंकि वहाँ killer है अगर बिक school पर जाएगा तो killer उसे मार देगा ये message हो उसे दे कर जाता है कैंग बिक को ये भी कहता है कि मुझे तब मार डालना अगर तुम मुझे तब मार डालोगे तब मैं इस case से अपसेस नहीं हो जाओंगा मैंने जो murder किया है ये मुझे से नहीं होगा अब हमें दिखता है कि विक को ये सब message मिल चुका है इस रात बहुत ही बारिश हो रही होती है ये कैंग का message सुनता तो है पर इसे ignore कर देता है वो अभी भी school में जाने वाला है बिक जो है ये young कैंग के साथ यानि कि उसके student के साथ एक जगा पर चुपा हुआ था वो रात में वहाँ से निकल जाता है वो school में आ जाता है वो school में आने के बाद हमें पता चलता है जो killer है ये उनका ही biology teacher है इस बार बिक ने भी अपने साथ mask लाय होता है biology teacher और बिक ये दोनों अब एक दुसरे को मारने लग जाते है बिक उसका गला दवार होता है और फिर उसे पुझता है कि ये सब तुमने क्यों किया था ये biology teacher कहता है मुझे drugs की आदत थी chemistry lab से मुझे ये सब मिल जाता था swan chemistry की teacher थी तो इसने ये सब देख लिया था swan ने देख लिया आये तो उसका job भी जा सकता था इसलिए swan को इसने मार डाला था एक student थी जिसने भी ये सब देख लिया था इसको भी माननी की कोशिस ने की है ये biology teacher फिर एक चाको लेता है और इससे बिक को मानने वाला होता है तब वहाँ young kang आ जाता है kang फिर biology teacher को खिटकी से बाहर फेक देता है biology teacher जिस लटकी को मारने वाला था kang वो सही है या नहीं ये देखने की ले जाता है वो कुछ भी हट नहीं होई होती बिक वहाँ से बाहर निकल रहा होता है तो biology teacher फेसे उपर आ जाता है वो एक चाको लेता है और बिक को मार देता है बिक और biology teacher अब दोनों एक दुसरे से बहुत ही जगड़ते ये एक दुसरे को मारते मारते टेरिस पर आ जाते यहाँ बहुत ज़ादा बारिश हो रही है बिक के पास एक handcuff होता है इस handcuff से इस biology teacher को पकड़ लेता है उसे घसीटता घसीटता एक पोल के पास लेकर जाता है यह जो पोल होता है यह lightning को capture करता है इसे मालूम होता है कि आज बिजली इस पर गिरने वाली है यह killer को वहाँ से बान देता है और यह बिजली उस पर गिर जाती है यह killer slash biology teacher यही मर जाता है क्यांग बिग को देखने के लिए आता है पर इसी terrace पर बिग भी मर जाता है जिस लड़की को क्यांग ने अब बचाया था यही उसकी wife बन जाती है अब मैं next day में फिर से 2015 दिखाया जाता है कीम जब next day अपने job पर जाता है तो उसे कोई भी पहचान दने उसका जो friend था वो senior बन चुका है कीम जब TV पर देखता है तो बिग का एक student बहुत ही बड़ा entrepreneur बन चुका है बिग ने उसे cell phone के बारे में कहा था तो उसके student ने इसमें invest किया था तो अब वो बहुत ही बड़ा अमेर बन चुका है कीम को यहाँ पता चलता है को डिडिक्ट्टू ही नहीं वो फिर स्कूल पहुचता है स्कूल में पहुच जाने के बाद सुवान उसे दिखती है सुवान और इसकी relationship है यह उसे पता चलता है यह दोनों इसी स्कूल में बढ़ाते है कीम जो है यह music teacher है और सुवान जैसे पहले थी उसी तरह से chemistry teacher है कीम फिर इसे हक करता है जब यह स्कूल में पहुचता है उसे फिर कैंग दिखता है कैंग भी इसी स्कूल में teacher है जिस तरह से अच्छी शिक्षा बिक अपने student को देता था उसी तरह से क्यांग भी अपने बच्चों को बहुती सही तरीके से पढ़ाता है अब जैसे हमने movie के first में देखा था कि बीक और सुवान दोनों अपना घर देखने के लिए गए थे इसी तरह से कीम और सुवान भी उसी घर को देखने के लिए जाते है यह दोनों फिर से वरांडे पर बैठते है तो सुवान फिर से वही बात करती है वो कहिती कि जब हम मर जाते है तो नेक जनम में हम क्या है यह हमें दिखता है यही जो सब है यह इन दोनों के साथ हो रहा था यानि की बीख ही है, बनने के बाद वो कीम बन चुका है सुवान भी फिर से बौन होई थी और उसे चेहरे के साथ वो वापस आ चुकी है 1983 में पेक और सुवान एक दुसरे से मिल नहीं पाये थे पर इस बार कीम और सुवान एक नहीं जनम में मिल चुके है यह दोनों सेम ही है, इसी वज़े से एक दुसरे की डिम्स उन्हें दिखाई दे रहे होते है बहुत ही अलग-अलग टांस के साथ मूवी थी है, पर यह बहुत ही अमेजिंग मूवी थी यही हम अमारा आज का वीडियो कंप्लीट करते है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाओगा, तो प्लीज वीडियो का लाइक कर दीजिगा बहुत सारी ऐसी मूवी लेकर आता रहते हो, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिविशन आइकन दबाना भी मुत भूलिए यहीं कि आपको सब मुवीज मिलती रहे हैं हम फिर से मुलेंगे एक नई मुवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये